अब सिधा रोख कर रहे हैं फटाफट खबरों का लोग सभाचो नाम के छटे फेस बी साच राज्यो रेक केंद्र शाशी प्रदेश के 58 सीटों पर वोड़ा ले गई पांच पेवेस तक 499 सीटों पर हुआ मर्दार चटे चरण में को ले करोण 49,32,155 वोटर्स ने मसदान में हिसा लिया जिनमें से 58,23,733 पुरुष और 71,7,944 महिला वोटर थी राश्पती द्रापदी मुर्मु ने आज लोग सभाचुनाव के छटे चरण में नई दिली निर्वाचन शेत्र में अपना वोट डाला राश्पती द्रापदी मुर्मु ने लोग तंतर की को और मजबूत करने के लिए मतदान किया लोग सभाचुनाव के छटे चरण में सोनिया गांधी और राहुल गांधी वोट देने के लिए दिली पहुंचे मास ओनिया गांधी के साथ राउल गांधी सेलफे लेते हुए नज़र आए लोगसबा चुनाव में इस बार आम चुनाव कॉंग्रिस और खास तोर पर गांधी परिवार के लिए बहुत खास है केजडिवाल अपनी पत्नी सुरिता के साथ मद्दान करने के लिए पहुचे थे ज़ुरान प्रेंगा गांधी के बच्चे भी मद्दान करते हुए नज़र आए दलिगे मोखे बंतरी आपरिंद केजडिवाल ने वोट जालने के बाद मेडिया से बात करते हुए खाँ मेरे पिताजी, मेरी पत्नी और मेरे दोनों बच्चों ने वोट किया मेरी ममी आज नहीं आपाई उनकी तब्यत बहुत जादा खराब थी मैंने ताना शाही महेंगारी और बैरोजगारी के खिलाप वोट किया लोक्सवाचुनाव के छटे च्वरण में आमाधिपाथी की राजसबा सांसद स्वाथी मालिवाल ने अपने मधाधिकार का प्रियोग किया और बोट जाला लोक्सवाचुनाव के छटे फेस बे लगातार दिगज शुनेता मध्दान करने के लिए पहुंच रहे थे कि ऐसी में राजसबा सांसद कफिल सिवल ने भी मध्दान का प्रियोग किया लोक्सवाचुनाव के छटे चुरण में भीजुपी सांसद मनोश तिवारी ने मत्दान से पहले पूजार्चुना की मनुप्यवाली तीस्री बार जुवितने का दावा कर रहे हैं केंदरी मuntरी हर्दिप सिंग पूरी ने अपनी बतनी लक्ष्मी पूरी के साथ दिली के एक मत्दान केंदर पर बोट डाला हर्दिप सिंग्पूरी ने कहा लोग भारी संख्या में वोटिंग करने के लिए घरों से निकले ओडिसा के छटी चरण और ओडिसा विदानसमाच चुनाब के तीसरे चरण में ओडिसा के मुखे मंतरी रवीन पतनायक ने एक मतदान केंदर पर अपना मतदान दिया और इसा के मुख्य मंत्री रवीन परत्नायक ने कहा मैं सभी मददाताओं से एनुरोद करता हूँ कि वे मतदान करें और अपनी लोगतांत्रिक मददिकार को व्यक्त करें वीके पाधियन ने उनिट चे के चवालीस नंबर बूत पर पहुंचकर वोट दिया सुभा सुभा वो एक ओचों में बैठ कर बूत पहुंची और अपना मददिकार का प्रेयोग किया लोगसभा चुनाव के छटे चरण में पांचुटी अर्यक्ष और बिजटी नेता वीके पांधियन की बतनी सुजाता ने अपना मददान किया और इसा अगे मोख्या सच्छीव प्रदीप जैना ने भवनेश्वर पूर के एक मतदान केंद्र पर अपना वोट डाला राजवे के छे लोगसभा सीट और 42 विदान सबा सीट के लिए मतदान हुआ बवनेश्वर से भाजपा मुद्वार अपराजिता स्टारंगी ने लोगसभा चुनाप के छटे चरण और अडिजा विदान सबा चुनाप के तीसरे चरण के लिए बवनेश्वर के एक मतदान केंद्र पर अपना बोट डाला समयत पात्रा जपूरी के में लोक्तांतरिक अधिकार का प्रयोग कर मतदान करने लिए और जाथ इन्हों ने कहा कि आप भी मतदान अवश्य करे राची के राजकुमार और पूर्व भारते क्रिकेटर माहिंदर सिंग धोनी ने मतदान किया धोनी ने राची के शामली स्कूल पहुँच कर अपने मतदिकार का प्रयोग किया लोकसभा चुनाव के छटे चरण मिजारकन की गिरीडी ही लोकसभा सीट से इंडिया गडबंदन के प्रतियाशी मतदान किया साथी गिरीडी लोकसभा चुनाव सीट से नरदलिय प्रतियाशी जैराम रहेतों ने वोट डाला पूर्वीच अमपार लोगसवाशेत्र में सुभास से ही काफी संख्या में लोगों ने पहुच कर अपने वोट का इस्तिमाल किया जम कश्मीर बीज़पी अध्यक्ष रविंदर रैना ने राजोरी के एक मतदान केंद्र पहुच कर अपना वोट का इस्तिमाल किया अगनी मित्रा पॉल ने कहा कि हमारे भूबेंच को धीमा करना एक अप्रियास की आजवार हाई ये थिक एमसी के समर्दक हैं यहां हमें ज़वान भूच का रोकने के ओशिश की जा रही है हरकपूर के बौनपूर अगाम की किस्मत अंगुआ में भाजपा की लोग सभाव मिद्वार अगनी मित्रा पॉल की कार रोक दी गई चुना भायोग को इसके शिकार्द की गई मेदिनेपूर लोक्समा सीट्स से वाचपा अमिद्वार अगनी मित्रा पॉल ने őं कि हम अश्वरस्थ हैं कि हम मेदिनेपूर सीट्ट जीतेंगे पस्रblindमंगाल के गांथी में मददान केंदर पर मौट पॉलिंग की गई पश्रिमंगाल की आठ सीटू पर लोक्सवा चुनाव 2024 की छटे टरण में वोट डाले गए पश्रिमंगाल विधानसभा की नेता प्रतिफक्ष और भाजपा नेता सुवेंदु अधिकारी ने नंभी ग्राम में अपना मद्दान दिया पश्रिमंगाल की जोलपाई गोड़ी उतपाद शुलक विभाग में मैना गोड़ी में एक घर से पांच शुकार ओड़ बीस लाग से अधिक मुले की स्प्रिट और प्रतिबंदित वस्तु हिजब्थ हुई लोक्सवाचुनाब के छटे चरण में कुछ रोजब तस्वीरे सामने आई जहां मैस पर सवार होकर मद्दान के इंदर पर मद्दाता पहुँचे और वोट डालने पहुँचे लोक्सवाचुनाब के छटे चरण के मद्दान में संतकभीर नगर में वोट डालने पहुँचे एक महिला के मौत हो गई हैं महिला पॉलिंग बूच के गेट पर चकर खाकर गिर गई और इसा के मुखे नर्वाचनों के कारी एन भी रहल नहीं बताया कि एवियम में गड़बडी की कुछ जगाओं को छोड़ का 10,581 मद्दान केंद्रों पर मद्दान शान्ती पून हुआ पुरी लोगसबसीर से बाचपा मिद्वार समित पातरा निका एवियम काम नहीं कर रहा मैस पर रिटर्निंग ओफिसर से बात कर रहा हूँ और उनसे समय बढ़ाने का नुरोद करूँगा और इसा में तीसरे समित さब के लिए मद्दान हुआ लोगसबा की 6 जए सीटों और विधा समा की 42 पर मद्दान हुआ निशन गर्मी के बावजूद मद्दों के इंद्रों पर सुभा से मद्दातां की भी लगी हुई थी और इसा की 6 लोकस्वा सीटों पर सुभार 9 बजे तक 7.4-3 परसेंट मद्दार हुआ लोकस्वा चुनाब के शड़ी चैनल में बिहार क्यार सीटों यानिकी वालमी की नगर पश्रिम चंपारन, पूर्वी चंपारन, शिभर, वशाली, गुपाल गंज, सिवान और महराज गंश्रुव पर वोटिंग हो रही गी मोतिहारी शुभर बालमी की नगर सी वियम मशीने खराब होने की शिकायती भी सामने आई भावबली की बतनी लवली आनंद भावबली मुन्ना शुकला बीजबी की सीनियर रीडर रादा मोहन सिंग संज्रे जिसे नाम इसमों शाविल थे पालमी की नगर की बेल हवा में बूत नंबर 69 और दो घंटी की बाद ग्रामिडों ने मदान का भाईशुकार किया था लोक्सवा चुनाम के छटे चरण में अधिक से अधिक वोट डालने के अपील भी की गई इसी के लिए करोट प्रेस के ट्रेडर्स असुस्येशन की ने खास पहल भी शुरू की करनाल के प्रेम नगर में पूर्वोसीयम नहुलाल ने किया मदान और जनता सिश्यत प्रतिशत वोट डालने की की थे अपील कोर्वोसीयम भुपेंदर हुडा ने परिवार के साथ किया मदान और होतक से कॉंगर्स प्रति आशित पेंदरी हुडा ने भी राला बोर इन्हालों नेदा अभशोटाला ने किया मद्दान, मद्दान के बार अभशोटाला ने कहा कि बीज़पी कॉंग्रिस को लोग सबक सिखाएंगे हर्याना के पूर्मोकी मंच्री भुपेंदर सिंग हुडा ने कहा कॉंग्रिसी तरफ लोगों का काफी रोजान है मदान पक्रिया धीमी चलने को लेकार उनने कहा था कि लोगों का मौलिक अदिकार है वो जालना उपेद्र हुडा ने कहा कि हर बार का चुनाव अलग होता है वही पूर मुखिमंची मनोहलाल के जनता निर्णय लेगी वाली बयान पर उनने कहा कि मैं खुद कह रहा हूं कि हर्यानक की जनता भहुत बड़ा फैस्वा लेगी और इसका पैणाम चार जून को दिखाए देगा उपेद्र हुडा ने कहा कि हम तो पहले ही दावा कर चुके हैं कि दसकी रस्ट कॉंग्रिसी सीचे जीतेगी इस बात का पता चार तारीक को पूरे प्रदेश की जनता को भी लग जाएगा अर्याणा लोकित पाथी की अध्यक्षो और सर्शा वधाय गुपाल कान्डा नहीं मदान किया सर्शा के फरशुराम चौक सित खंजाच्वी धरमशाला में बनी मदान केदर में मदान के अनने पुहँचे गुपाल कान्डा निका सेवसा से खिला कमल मोधी जी के गुलदास्ति में सवचे कानो निका लोक्तंदर के सपर में बढ़ चड़ कर मदाता नी भाग लिया गुबाल कांडा ने कहा कि तीसरी बार देश पे मोधी सरकार बनेगी कहा कि देश की खुश हाली प्रक्ति के लिए जन्ता ने मोधी जी को वोट किया परश भी जुपी नेता गुबिन कांडा ने भी किया मद्दान और सरसा के खजांश्रिया धरमशाला से मद्दान केंदर में डाला वोट कोविन कांडा ने कहा देश में मोधी मैजिक चल रहा है साथ इन्होंने कहा राम मंदिर का सपना मोधी सरकार ने पूरा किया अर्याना की गैबिनेट बंसी बुल्चन शर्मा अपने परिवार के साथ बलब गर्गी सेक्षिर दो समदाइक भवन ने किया मद्दान लोगों से राज़्ट में वोट करने की थे अपी अर्याना की किरिशी मंत्री कावन पर गुर्जन ने भी किया मद्दान और रोजी मंत्री अने रिवेच ने शास्त्री कालोनी में बूट नमबर 125 में जाका डाला वोट परिवाहन मंत्री असीम गोईल ने फैत्री गावन नियोला में मद्दान किया और साथ ही उन्होंने कहा कि 400 पा नारा नहीं संकल परिवाहन मंत्री असीम गोईल ने कहा कि पहली बार सिर्फ बीज़पी को 350 से जादा सीथ में लेंगी उन्हें ने कहा अर्याणा में क्लीन स्विप करेंगे आदमपूर में भीज़पी नेता कुल्दी बिश्णो इन्हें परिवार के साथ किया मद्दान पूर्वर काविनेट मंत्वी बुल्गॉल ने लोक्ति अंतर के महापर्व का हिस्टा बन कर किया बोट लोक्ति अंतर के लिए वोटिंग हुई और कंग्रिस अंतर के लिए वरुन चौधरी ने भी अपना वोट डाला वरुन चौधरी ने निश्पक्ष चुनाव की की अपील लोगों से वोच करने की की थे अपील पलवल में विधाय कदीपक मंगला ने किया मद्दान कोस्ती में मद्दान पूर्वांत्री करम सिंग अपनी पतनी के साथ मद्दान केंदर पर पहुंची और किया मद्दान मांद्रिन और भिवानी लोगसबा से जवेज़फी प्रतियाशी राव बादर सिंग ने भूत नमबर 132 पर किया मद्दान पेड़ब्रडी मंत्री डॉक्तर बन्वारी राल ने परिवार के साथ किया मद्दान सरसा लोगसबार शेतर से भीज़फी प्रतियाशी राव शौकतवर लक्षमी नाराण मंदिर में पूजा अर्शना करने पहुंची झektर 20 की राज़किय परात्मिक पाचला में उनने अपनी परिवार के साथ डाला वोट गुझराद की राज़ी पाल आचर एधीवरत ने कुरुक्षेतर में गाम मिर्जापूर की राज़किये परात्मिक वद्याला में अपनी परिवार के साथ मद्दान किया को रुक्षेटर में भीड़ोभी प्याश की नवीर जुनल्दल नेभी मद दान किया। बिवानी महिंदरगर लोक्सवाज शेतर से वीजुपी प्रतियाशी सांसे धर्मिर सिंग ने अपने परिवार के साथ बिवानी में डाला वोट तान से धर्मेर सिंग ने कहा कि बिवानी महिंदरगर लोकस्वाज शेतर से सभी नागरिकों, माताओं, युवाओं और बुज़र्गों से की अपील ये 100% मद्दान किया जाए कॉंगर से धिरी चित्रा सिवा सरवारा ने अपने पती देविद्या सिंग के साथ किया मतान बहादर गड़ से विधाय के राजेंद्र सिंग जून ने अपनी धर्म पत्मी शबनम जून के साथ किया मतान राजिंदर जून ने कॉंगर्स प्रतियाशी दिपेंदर हुडा की जीत का क्या दावा रुग्राम लोकसभा से बीजोगी प्रतियाशी राव उन्दर जीर सिंग ने परिवार के साथ किया मत्तान पुर्बंत्री कैप्टन अजय सिंग यादव और वधायक चौन जीव राव ने भी परिवार के साथ किया मत्तान कैप्टन अजय सिंग यादव ने कहा मोजूता सरकार से जनता कमो भंगो चुका है पुर्बंत्री मंत्री चोद्री बिरेंदर सिंग अपने गाम अदुम रखा कला वूथ नमबर एक पर मदान करने के लिए पहुंचे ही और उन्होंने अपने मत करत किया इस्तिमान मादुर्गर में मंदान केंदरो पर श्यांतिपूर मंदान किया गया और साथी लोगों ने भी उत्धा पूर्वक किया मंदान मादुर्गर के चार्व विधान सबा में बिंक यूथ और दिव्यांगों के लिए भूत बनाई गई दोक्तंदर के महापर में भुदूर्गों में काफी जादा उत्धा देखने को मिला नारोट की राजके करने अब वरिश्वादविक विधाले में बूत नमबर 104 पर इडियम मशीन खराब होने के चलती गंती तक मदान उका रहा लेकिन मदादाओं को बहुत ज़्यादा परश्वानी का सामना भी करना पड़ा नारोट की राजके करने अब वरिश्वादविक विधाले में इंजिनियर नहीं पहुंच कर खराब पड़ी इडियम मशीन को किया थी लोग दवा चुनाब को लेकर अमबाला में चुनाबा योग ने की खास तयारिया लोग ज़ादा से ज़्यादा संख्या में वो डालने पहुंच चाहिए अमाला केंच बूत नमबर 83 को पिंक बूत की तौर पर स्ताफित किया गया खुपशोर तरीके से बूत को सजाया गया अमाला केंच बूत नमबर 83 को पिंक कलर जोहां महिलाओं के लिए दिया गया बूत पर ज्योची भी महिला करमचारी दे रही सरसवे 83 वर्षिय नानकी रेवी हुडा मदान केंदर पर वोट डालने पहुंची मदान केंदर पर रेलचेयर की रस्ता ना होने पर परजनों ने रोज चताया बुलाची का कि कॉलिंग बूत नमबर 48, 49, 50 और 51 पर हंगामा देखा गया पॉलिंग बूत का में गेच बंद के जराने को लेकर पाचियों के कारे करता और लोगों ने जम कर किया हंगामा